गुरु भगवान के प्रेम के अनंत अनंत शुक्राने हैं। एक राजा के दरबार में एक पुरोहित जी आया करते थे, राजपुरोहित थे और बहुत ज्ञानी थे, बहुत ज्ञानी, सारे उपनिषद वेद सब पढ़े हुए, पढ़े हुए। हाँ, शब्दों पे ध्यान दीजिएगा, भाव में मत जाना। देखो बात होती है अलग अलग, है ना, शब्दों पे ध्यान दीजिएगा। तो बड़े पढ़े लिखे, बड़े ज्ञानी राजा ने, और राजा जब वो आते थे तो खड़ा हो जाया करता था हमेशा, और जब वो बैठते थे दरबार में अपने आसन पे, तब राजा बैठा करता था। लोग बड़े आश्चर्य में होते थे कि राजा इतना सम्मान देता है इनको, पर कोई कहता क्या, सब चुप रहते, भाई ज्ञानी थे वो। एक दिन की बात है, राजा के मन में आया कि दरबारियों के मन में भी आता होगा कि भाई मैं इनकी इतनी इज्जत करता हूँ, एक प्रश्न रखा जाए इनके सामने, उसका ये जवाब देंगे तो बहुतों का संशय हल होगा कि बड़े भाई ज्ञानी हैं। राजा ने पूछा, महाराज एक प्रश्न पूछना चाहता हूं मैं आपसे। पुरोहित जी बोले बताइए। तो भरे दरबार में राजा ने पूछा, महाराज ये बताइए कि दुनिया में व्यवहार महत्वपूर्ण है या ज्ञान, अर्थात ज्ञान बड़ा है या व्यवहार? व्यवहार जो हम सब लोग करते हैं, हम लोग काम धंधा करते हैं, व्यवहार करते हैं हम सब, तो ये बड़ा है या ज्ञान बड़ा है? आप क्या कहते हैं क्या बड़ा है? राजपुरोहित जी उस समय चकपका गए एकदम, कि क्या पूछ लिया राजा ने, भाई ज्ञान सर्वश्रेष्ठ है, लेकिन अगर राजा ने पूछा है और मैंने जवाब दे दिया, ऐसा ना हो मैं फंस जाऊं, क्योंकि राजा भी एम ही नहीं है, राजा भी होशियार है और ये मेरी इज्जत करते हैं क्योंकि ये जानते हैं कि ज्ञान क्या होता है। जो ज्ञान को नहीं समझते वो ज्ञानियों की इज्जत नहीं करते। पुरोहित जी ने विचार किया, उन्होंने कहा राजन मैं आपको इसका जवाब दो तीन दिन में दूंगा, मुझे थोड़ा समय दीजिए। राजा ने कहा हाँ महाराज। बड़ा इज्जत करते थे राजा, खाली एक प्रश्न रखा था, ज़्यादा राजा को भी नहीं वो था कि मैं क्यों पूछ रहा हूँ, पर सबके सामने क्योंकि बात ऐसी उठ रही थी कि भाई इनकी बहुत इज्जत करते हैं, तो प्रश्न करके समाधान करके एक हो जाता है कि भाई इसलिए करते हैं इज्जत क्योंकि ये ज्ञानी है। अब राजपुरोहित जी परेशान परेशान से एक दिन हो गया, दो दिन हो गया। पत्नी ने कहा आप कुछ परेशान दिख रहे हैं, क्या बात है? पुरोहित जी ने उनके सामने बात रखी, पत्नी के सामने, कि राजा ने ये प्रश्न पूछा है और मुझे समझ में नहीं आ रहा मैं क्या जवाब दूं।
क्योंकि प्रश्न का जवाब बड़ा सिंपल है, ज्ञान सर्वश्रेष्ठ है। लेकिन राजा ने पूछा है तो कहीं ऐसा ना हो कि मैं सबके सामने जब जवाब दूँगा तो मैं कहीं फंस ना जाऊँ, कोई बात ना हो जाए। सही जवाब होना चाहिए, प्रैक्टिकल भी होना चाहिए। मतलब अकबर ने पूछा बीरबल से, तुम्हारे भगवान क्यों भाग कर आते हैं भक्तों को? जब कोई भीड़ परेशानी आती है तो भगवान ने कहा मैं स्वयं आता हूं। अरे उन पर निरे चेला चपाटा, निरे भगवान के क्या कमी है, किसी को भेज दे मदद करने को। भाई भगवान तो किसी को भेज दे मदद करने को, भगवान स्वयं क्यों भाग कर आते हैं? मैं नंगे पांव आता हूं भक्तों पे भीड़ पड़ी, मैं नंगे पांव आता हूं, ये क्या बात हुई भाई? बीरबल ने कहा सर मैं आपको प्रैक्टिकल जवाब दूं या ऐसे ही बता दूं? अकबर ने कहा प्रैक्टिकल बताओ तो समझ में आएगा, ऐसे तुम बता दोगे तो बता ही दोगे, मुझे समझ में नहीं आएगा ठीक से। बोले अच्छा सब चलिए सरकार ऐसा करते कल प्रोग्राम बनाते हैं, आगरा में लाल लाल किले के पास में यमुना नदी बहती है, तो यमुना नदी में कल हम लोग नौका विहार करेंगे। और तब सलीम पैदा ही हुआ था अकबर के, छोटा बच्चा गोदी में, तो सरकार राजकुमार को जरूर ले चलेंगे। अच्छा ठीक, अब चल पड़े। अगले दिन की बात है, नौका विहार करने लगे, बीरबल भी बैठे थे, राजा भी बैठे थे, अकबर वो तो एक नाव में थे, बच्चा लेके बीरबल को दे दिया था इसके तुम पकड़ लो। और क्योंकि मुझे नहीं मालूम, ऐसा सुनते हैं कि अकबर जरा भाई डील डॉल के रहे होंगे, जैसा हम समझ सकते हैं राजा थे तो बड़े डील डॉल के रहे होंगे। तो पूरी नाव में एक तरफ सीट पर वो बैठे, सामने बीरबल बच्चे को लेकर। पता नहीं क्या सूझी बीरबल को कि राजकुमार को दिखाने लगे, देखो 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 यमुना नदी, यमुना नदी, और ढलका दिया और नदी में बच्चा गिर पड़ा और राजा वो अकबर कूद पड़े और बचा लिया बच्चे को, ले आए। वो सब सब लोग आ गए एकदम, सबने बाहर निकाला राजा को। पागल आदमी क्या करता है, दिमाग खराब है तेरा। उन्होंने कहा सर ऐसा है, एक मिनट एक मिनट, नाराज आप हो लेना, आप मुझे दंड दे देना, कुछ भी करना, एक बात बताओ, आपके तो इतने चारों तरफ सिपाही और इतने लोग, तो जब जब ये राजकुमार गिरे तो आपने इनसे क्यों नहीं कहा राजकुमार को बचाओ, राजकुमार को बचाओ, आप क्यों कूद पड़े? बोले अबे मेरा बेटा है और ये है वो है। बस सरकार ऐसी, सब भगवान के बच्चे हैं, तो भगवान खुद कूद पड़ते हैं सहायता करने के लिए। ये मैंने आपको प्रैक्टिकली करके दिखा। ओ ये बात थी, अरे कुछ हो जाता तो बोले सरकार नहीं होता कुछ, वो मैं देख लेता सब। मतलब आपको प्रैक्टिकली समझ में आ गया भगवान क्यों खुद भक्तों के लिए आते हैं, क्यों नहीं किसी चेले चपाटे को भेज देते, किसी को भेज देते, ये बात है ना। चलो दृष्टांत के अंदर दृष्टांत आ गया, पहला वाला आगे चलते हैं। पत्नी ने पुरोहित जी को थोड़ा समझ दी, बातचीत हुई, समझ। पुरोहित जी, हाँ ये बात। रात को पुरोहित जी पहुंचे खजाने में, महल के खजाने में, और दरबान वगैरह को साइड करके, भाई राजपुरोहित थे, सब साइड हो गए। दरवाज़ा खोला उसका खजाने का, और दो मोती बढ़िया वाले वहाँ सामने ही रखे थे, बहुत सारे भरे पड़े थे हीरे जवाहरात। दो मोती उठाए, जेब में डाले और निकल लिए वहाँ से। अब दरबान देखते रह गए, क्या करें, अरे भैया, लेकिन राजपुरोहित हैं, इनकी इज्जत राजा साहब बहुत करते हैं, क्या कह सकते हैं हम, चुप रहो भैया, चुप हो गई, हो गया। अगले दिन ये हुआ, पुरोहित जी ने कहा महाराज मुझे एक दो दिन और दीजिए, पर कोई बात नहीं। फिर रात को पहुंच गए दूसरे दिन, दूसरी रात को फिर दो मोती निकाले, जेब में रख लिए, चल पड़े। तीसरी रात को फिर पहुंचे, दो मोती निकाल लिए, जेब में रखे, चल पड़े। अब दरबानों से नहीं रहा गया, वो पहुंच गए राजा के पास। सरकार तीन रातें हो गई हैं, वो दो दो मोती रोज उठा के ले जा रहे हैं। ऐसा कर रहे हैं पुरोहित जी? हे भगवान, राजा को तो विश्वास नहीं हुआ, इतने ज्ञानी और ऐसा नीच कर्म, इतने ज्ञानी और ऐसा नीच कर्म। अगला दिन हुआ, दरबार लगा हुआ था, राजा बैठा हुआ था, पुरोहित जी आए, राजा खड़ा नहीं हुआ। ऐसे आदमी के लिए खड़ा हुआ जाएगा, आप बताओ, चोर। राजा खड़ा नहीं हुआ, राजा बैठा रहा। सबने देखा है आज क्या हो रहा है, आंखें फाड़ फाड़ के सब देख रहे। कुछ लोगों को मजा भी आया, अब आया मजा। राजा रोज खड़े हो जाते थे और कोई बात हो गई दिखती है, ये है वो है, कानाफूसी होने लगी। खैर कुछ लोग जो गंभीर थे वो बैठकर देखने लगे, ये क्या क्या हो गया आज, क्या बात हुई। खैर राजा ने कहा पुरोहित जी अब बहुत हो गया, आप जवाब दो हमारे सवाल का। पुरोहित जी ने कहा महाराज सवाल का जवाब तो मिल गया आपको। मैं सवाल का जवाब मिल गया? कहाँ मिल गया जवाब? बस सरकार आज आप खड़े नहीं हुए, ये जवाब है। राजा ने कहा एक बात बताओ पुरोहित जी, जवाब तो होता रहेगा, आप हीरे जब मोती चुरा रहे हो रोज वहां से खजाने से? बोले हाँ। पुरोहित जी ने कहा हाँ सरकार चुरा रहा हूं, और इसलिए चुरा रहा हूं ताकि आपको आपके सवाल का जवाब दे पाऊं। राजा ने कहा मैं समझा नहीं, आप क्या कहना चाहते हो? बोले सरकार देखिए, मेरा ज्ञान एक पहले, एक महीना पहले, दस दिन पहले, आज से छह दिन पहले आप पूरी मेरी इज्जत करते थे, खड़े होते थे, और मेरे ज्ञान के लिए, और मेरे ज्ञान के लिए कल भी आप खड़े हुए थे जब तक आपको एक खबर नहीं मिली थी।
और आज आपको खबर मिल गई है और आज आप देखिए तो कौन बड़ा हुआ, ज्ञान के व्यवहार? कोई नहीं पूछता ज्ञान को। जब कोई बात आती है ना, जब कोई व्यवहारिक बात आती है तो ज्ञान को कोई नहीं पूछता है। गुरु जी के बारे में पता चल जाए उन्होंने झूठ बोला तो दस आंखें टेढ़ी मेढ़ी हो जाएंगी। झूठ बोलते हैं गुरु जी, झूठ बोलते हैं गुरु जी, क्यों? अब तक तो ज्ञान सुनते थे, गुरु भगवान गुरु भगवान गुरु भगवान सब करते थे, और आज क्या हो गया? तो कौन बड़ा हुआ अब आप बताओ? व्यवहार बड़ा हुआ। व्यवहार व्यवहार की तरह चलेगा, आप उसमें ज्ञान घुसाओगे आपकी कोई वैल्यू नहीं रह जाएगी, कोई कदर नहीं करेगा आपकी, सब हंसेंगे आपके ऊपर, बोलते कुछ और हैं करते कुछ और हैं, क्या बोलते हैं पता नहीं है। देखिए ज्ञान होता है हमारे लिए, इसीलिए मैंने थोड़ा सीखा समझा और उस ज्ञान को मैंने फिर सिंप्लीफाई करा, सबके लिए आसान करा कि हम भगवान के बच्चे हैं, हम कितना एक हैं भगवान से। अगर हम भगवान के बच्चे हैं, हम माँ बाप के बच्चे हैं तो हम माँ बाप से एक हैं। एक मतलब शारीरिक तौर से नहीं, पर वैसे भाव से हम इनके बच्चे हैं, ये हमारे माता पिता हैं, हम इनके बच्चे हैं। एकता हो गई है ना। चलो ये तो व्यवहारिक है। ज्ञान में एकता और ऊंची है, हम भगवान से एक हैं, हम उनके बच्चे हैं, हम उनका अंश हैं। हम भगवान से सौ परसेंट एक हैं, भगवान के साथ सौ परसेंट एक हैं, हम उनके बच्चे हैं। बहुत सरल है, आप हर बात से बच जाओगे। ज्ञान की भाषा बड़ी उलझाने वाली होती है, हर बात से बच जाओगे। हम तो बच्चे हैं जी, तो बच्चे हैं, हम ज़्यादा कुछ जानते नहीं हैं, तो समझ नहीं है, हमें बहुत अकल नहीं है। आप देखते होंगे ये जो बीस बाईस साल की उम्र के बच्चे होते हैं, इनकी अकल बहुत तेज हो जाती है। कुछ व्यावहारिक बात समझाओ कि बेटा ऐसे नहीं करना चाहिए, आप समझाते होंगे अपने बच्चों को, तो कैसे देखते होंगे आपकी तरफ? टेढ़ी निगाहों से। हम सब जानते हैं क्या समझा रहे हैं हमें। और आप इस बात को समझते हो कि आप अनुभवी हो, आप जो कह रहे हो उसके भले के लिए कह रहे हो, पर वो ऐसे देखता है आपको, हमें सब पता है तुम क्या बता रहे हो।
उसको केवल वाचिक ज्ञान है, बोलने का ज्ञान है, अभी भुगता कुछ नहीं है, उसने देखा कुछ नहीं है दुनिया में, खाली बस सीख गया है, क्योंकि हमने दस बार समझा दिया है उसको तो दस बार वो सीख गया है। अब वो देखता है हमारा टेढ़ा टेढ़ा करके, दस बार बता चुके हो तुम पहले ही। रात को बेटा तुम लड़की हो, अकेले नहीं जाना चाहिए। ये बात किसने सुनी है, किसने नहीं सुनी है, किसने नहीं सुनी है वो हाथ उठाओ। और जब किसी लड़की को बताओ रात को घर से बाहर अकेले नहीं जाना चाहिए तो टेढ़ी निगाह से देखती है। क्यों? अरे सौ बार बता चुकी हो तुम इस बात को, लेकिन उसको अकल है क्यों नहीं अकेले जाना चाहिए? अकल नहीं है उसको, प्रैक्टिकली अभी कुछ नहीं देखा है उसने, सुना है बस, लोगों से सुना है, कुछ किस्से सुन लिए हैं, कुछ बातें सुन ली हैं, पर अभी जो एक प्रैक्टिकल नॉलेज होती है ना, व्यवहारिक ज्ञान, वो नहीं है उसको। ये कमी हो रह जाती है और इसी कमी में लोग मार खा जाते हैं। मैं एक जगह एक उदाहरण दिया आपको, आप इसको दस जगह लगा लो। किसी लड़के से कहो बेटा तुम अभी बीस साल के हो, अभी बड़ा बिजनेस मत करो, पहले छोटा करो और छोटे को धीरे धीरे बढ़ाना है ना, छोटे को धीरे धीरे बढ़ाना, अनुभव लेना, दुनिया का अनुभव लेना, लोग कैसे हैं, कैसे बात करते हैं, कैसे व्यवहार होता है, तुम जब किसी को उधार देते हो तो पैसा कैसे आता है, है ना, कितने तकादे करने पड़ते, कितनी बार जाना पड़ता है, मतलब पाँच पाँच सौ रुपये के तो तुम्हें चक्कर काटने पड़ते हैं, ये सब सीखोगे तुम। और तुमको बड़ा बिजनेस करा दिया, एक करोड़ रुपए का उधार दे दिया तुमने, वसूल लो, ले आओ मार्केट से उठा लाओ एक, एक करोड़ रुपए अपना वापस, समझ रहे हैं? लेकिन उसको नहीं समझ में आएगा। <clears throat> वो बीस साल का लड़का नहीं समझेगा, वो तो कहेगा मैं सब कर लूँगा, देख लूँगा, मैं उन्हें सब कर लाऊँगा। तो पुरोहित जी कहते हैं महाराज मैंने आपको ये दिखाने के लिए किया था, केवल ये रहे आपके मोती वापस, मैंने नहीं चुराए, मैंने सिर्फ व्यवहार दिखाया कि अगर मेरा व्यवहार खराब हो जाए तो आप मेरे ज्ञान को महत्व नहीं दोगे, आप मेरे व्यवहार को देखोगे। ज्ञान चाहे जितना इकट्ठा कर लो, जितनी किताबें पढ़ लो, एक अक्सर मुझे वो बात याद आ जाती है, तीन चार गुरु के बच्चे किसी शहर में सत्संग करने गए थे, हमारे गुरु जी ने बात बताई, तो गए थे वहाँ तो सत्संग करके आए, गीता के एक दो श्लोक इन्होंने हिंदी में बोल दिए और कर करा के जब आए तो वहाँ जो एक बड़े सज्जन बुजुर्ग से बैठे थे, उन्होंने उनको बुलाया बच्चों को कि भाई आप लोग बिल्कुल साधारण बोलचाल की भाषा में सत्संग किया आपने, गीता के बारे में भी थोड़ा बताया आपने, मेरे को गीता रटी पड़ी है, और ये जितने बैठे हैं यहाँ पर इन सबको मैं जानता हूँ और मैंने इन सबसे कहा है कि मैं गीता का पाठ करूँगा, आपको उसके बारे में बताऊँगा, विवेचन करूँगा, आप लोग रखो एक दिन, हफ्ते में एक दिन, कोई आता ही नहीं है इनमें से। और ये आपके सामने सारे बैठ के सुन रहे हैं और आप एक हफ्ते से हो या और एक हफ्ते इन्होंने लगातार सबने सुना है और सब आ रहे हैं और सब आते हैं, रोज आते हैं ये सत्संग में जो ये माता जी करती हैं सत्संग, और मेरी कोई सुनता नहीं है। ज्ञान बड़ा हुआ व्यवहार। तो गुरुजी ने कहा कि ये बच्चे जो सत्संग करते हैं जीवन में लगाते हैं इस ज्ञान को। बोलचाल का जो ज्ञान है इसको ये जीवन में लगाने का प्रयास करते हैं, कोशिश करते हैं। वो गीता पढ़े हुए केवल बोलते हैं, उनके जीवन में कुछ नहीं है। हम पुराणों के पुराणों के दृष्टांत सुने, श्रीमद् भागवत जी का श्रवण करें, भागवत सप्ताह होते हैं, श्रवण करें, सुनें, और जीवन में कुछ न लगाएं, तो वो सात दिन हमने बेकार कर दिए। हमें कुछ सीखना चाहिए था वहां से। वो सात दिन जो हमने लगाए उसमें से कुछ जीवन में लगाना चाहिए था। यहाँ क्या है, गुरु हमको खोल खोल के ऐसी बातें बताते हैं, हमको घरेलू बातें, हम जो गलतियां कर रहे होते हैं, हम जो बातें कर रहे होते हैं, हम जो समय बर्बाद कर रहे होते हैं, क्या कुछ नहीं कर रहे होते हम, हर चीज़ के बारे में गुरु हमको बताते हैं और हमारी समझ खुलती है और हमारे जीवन में ज्ञान आता है। आप जब सत्संग में आए थे तब और अब में कोई फ़र्क है कि नहीं है? हाँ, बहुत, जो भी, बहुत बहुत का तो नहीं मालूम, लेकिन हाँ फ़र्क है। लगाया ना जीवन में आपने ज्ञान, तो इस ज्ञान का महत्व है आपका व्यवहार बदला। तो लोग आपका ज्ञान नहीं देखते, आपका व्यवहार देखते हैं। एक जने बोले, मैं सत्संग में आने से पहले बहुत खुर्राट था, बहुत खुर्राट, खुर्राट समझते हैं, गुस्से वाला, चिड़चिड़ा, जरा कोई कुछ कह दे तो मैं चिड़चिड़ा के पड़ता था। सत्संग में जब से आया तो मेरा स्वभाव काफ़ी बदल गया है, काफ़ी। देखिए पूरा तो अब बदलने की और बात है, मुश्किल होता है सारा बदलना, लेकिन काफ़ी बदल गया और लोग मुझे अब पसंद करने लगे हैं और कहते हैं कि तुम बहुत बदल गए हो। तो ज्ञान को जब तक हम व्यवहार में नहीं लगाएंगे उसका कोई महत्व नहीं है, उसका कोई लाभ नहीं है, उसकी कोई वैल्यू नहीं है, उसकी कोई कीमत नहीं है। कितना ही ज्ञान हो किसी को, कोई कीमत नहीं उसकी। वाचिक ज्ञान कहते हैं इसको, बोलता हुआ ज्ञान। हर आदमी व्यवहार देखता है।
हमारा प्रेम भरा व्यवहार है, बोली है, हमारी अच्छी बोली है, मीठी बोली है, हर आदमी पसंद करता है। कितना ही ज्ञान हो, बोली हमारी अच्छी नहीं है, कोई पसंद नहीं करता। आप देखते होगे जब भी आप मीठा बोलते हो लोग आपको पसंद करते हैं, और जब भी आप कुछ कड़वा बोल जाते होगे या तेज बोल जाते होगे या डांट देते होगे, हर आदमी टेढ़ा होकर चल देता है। आपके घर वाले ही टेढ़े हो जाते हैं, ऐंठ जाते हैं, रूठ जाते हैं, बात करना बंद कर देते हैं। बताओ आप, तो वो आपका ज्ञान देख रहे हैं, व्यवहार। तभी भगवान ने कहा गीता में ज्ञान यज्ञ सर्वश्रेष्ठ है। अब यज्ञ की परिभाषा क्या है? यज्ञ क्या है? अगर एक शब्द में जवाब देना चाहें तो यज्ञ देना रूप क्रिया। अच्छा, ये हुआ कर्म। देना रूप क्रिया अगर हम इसको एक शब्द में कहें तो कर्म। तभी भगवान ने कहा ज्ञान यज्ञ सर्वश्रेष्ठ है। ज्ञान जब कर्म में आ जाता है तो वो सर्वश्रेष्ठ हो जाता है, और ज्ञान जब कर्म में नहीं आता वो ज्ञान का कोई महत्व नहीं, कोई औचित्य नहीं, कोई वैल्यू नहीं, कोई नहीं पूछता। बड़े बड़े ज्ञानी घूम रहे हैं। लोग कहते हैं ना अकल मेरे पास ज़्यादा है, पैसा उसके पास ज़्यादा है। ये क्या है? अकल मेरे पास ज़्यादा है, पैसा उसके पास ज़्यादा है। हर आदमी को लगता है मेरे पास अकल ज़्यादा है पर पैसा इनके पास ज़्यादा है। यार ये क्या भगवान क्या नाइंसाफी है? आपको एक बात और पता होगी, अकल से ही पैसा पैदा होता है। तो अगर अकल ज़्यादा है तो पैसा क्यों नहीं है? इसका मतलब जो भी कह रहा है उसको थ्योरेटिकल अकल है, थ्योरी, थ्योरी में, व्यवहारिक अकल नहीं है। व्यवहारिक अकल से ही पैसा पैदा होता है। व्यवहारिक अकल क्या? मीठा बोलता था शहद उतना बढ़िया नहीं था, पर कड़वा बोलता था शहद बहुत बढ़िया था। किसका शहद ज्यादा बिकता था? जो मीठा बोलता था। ऐसे है दुनिया, है ना? समझने की बात है, समझने की बात है, दुनिया ऐसे ही है। तो अकल बकल को छोड़ो, व्यवहार पे आ जाओ। व्यवहार को सुधारें हम, एक एक ज्ञान की पॉइंट को जीवन में लगाएं। सुनते हम हैं सत्संग, ज़्यादा मत सुनो, भले थोड़ा सुनो, जीवन में लगाओ। ज्ञान को जीवन में लगाने के लिए गुरुजी ने एक बात बहुत चलती है, Develop an attitude of gratitude, शुक्राना मानो, शुक्राना मानो। भगवान ने जो दिया है उसका शुक्राना मानो। कोई व्यक्ति आपसे मान लीजिए कहता है सौ रुपये दे दो, आपने दे दिए, सौ रुपये कुछ नहीं होते, आपने दे दिए। आजकल सौ रुपये क्या कीमत है, आपने दे दिए। वो आपसे कहे बहुत धन्यवाद, आपने सौ रुपये दिए, मुझे कितने काम आए। मैं पता है तीन किलो आटा लेकर गया, थोड़ी सी थोड़ी सी प्याज लेकर गया और हम लोगों ने प्याज की चटनी बनाई और रोटी बना के सारे घर ने खाई। आपका इतना धन्यवाद है, आपका इतना धन्यवाद है, मैं क्या करूँ, मैं कैसे करूँ, मैं आपका धन्यवाद कैसे अदा करूँ। आपको कैसा लग रहा होगा सुनकर? और एक को आपने दिए सौ रुपये, उसने उठाए जेब में रखे गया, अब कैसा लगा? इसी प्रकार भगवान को भी वही पसंद आता है जो शुक्राना मानता है। भगवान आपका लाख लाख शुक्राना है, आपने मुझे ये दिया, वो दिया, ये दिया, वो दिया। अब देखिए हर एक के पास अलग अलग है, सबके पास अलग अलग चीज़ें हैं, घर अलग है, परिवार अलग है, किसी का छोटा, किसी का बड़ा, किसी का कैसा, किसी का कैसा, किसी के पास ये चीज़ अच्छी, किसी के पास वो चीज़ अच्छी, तो मैं तो नाम नहीं ले पाऊँगा। तो हम यही तो कह सकते हैं भगवान आपने ये दिया है, वो दिया है, जो आपके पास है, भगवान आपके बहुत शुक्राने, बहुत शुक्राने, तो कैसा लगेगा भगवान को? अच्छा, फिर जो इतना शुक्राना मान के गया तो हमारे मन में आता है इसको सौ रुपये और दे दो, एक कल और खा लेगा अच्छे से, है ना, हमारी तरफ से खा लेगा, कोई बात नहीं। अब भैया एक, एक बार सुनो सुनो सुनो, तो निकाले, ये भाई सौ रुपये और ले लो, आपके कितना मैं गुणगान गाऊं, मैं आपका कितना धन्यवाद करूं, मेरे पास शब्द नहीं है। आपने इतना दिया, इतना दिया, कोई नहीं देता है, पाँच रुपये भी नहीं देता कोई, आपने सौ रुपये दिए, कितना धन्यवाद है, कितना धन्यवाद है, कितना कितना अच्छा लगेगा। बिल्कुल ऐसे ही हम जब भगवान से कहते हैं हे नाथ, हे प्रभु, हम आपके हैं, आप हमारे हैं, प्रभु आप हर तरह से हमारा ध्यान रखते हो, हमको घर दिया, परिवार दिया, हमको रहने को, सोने को, हर चीज़ के लिए जगह दी, हमको खाने को आप रोज़ दे रहे हो। अब तीन टाइम दो टाइम जैसा जिसका है, भगवान आप हमें इतना दे रहे हो, कितना शुक्राना आपका, कितना धन्यवाद आपका, हे नाथ, हे नाथ, हे प्रभु। भगवान खुश होते हैं और देते हैं, ये उनका नियम है। लॉ ऑफ अट्रैक्शन के साथ सेकंड पॉइंट पर आता है लॉ एटीट्यूड ऑफ ग्रेटिट्यूड। आप जो मांगते हो भगवान से, जब वो देते हैं तो उसका शुक्राना मानो तो और मिलेगा, और नहीं मानोगे तो फिर जैसा भी है।
जिनसे भी कुछ सीखा उनका शुक्राना, जिन्हों, जिनसे भी कुछ मिला माता पिता का शुक्राना। माता पिता जिनके हैं उनको चाहिए कि मन ही मन जाके उन, उनको प्रणाम करके शुक्राना और कह सकते हैं, माता पिता से अपने बच्चे लोग कह सकते हैं, मम्मी पापा आपका बहुत शुक्राना, आपने हमें बचपन से अब तक पाल पोस कर बड़ा किया, आप जो कर सकते थे आपने हमारे लिए वो किया, जो कर सकते थे। देखिए हर एक के माता पिता की इतनी हैसियत नहीं होती कि वो ज़्यादा कर पाएँ हर एक, है ना। हम भी अभाव में पले हैं। एक शर्ट बनती थी उसको पहले तो उठा के रख लेते थे, अभी नहीं पहनेंगे, कोई फंक्शन आएगा उस पर पहनेंगे। कितने कम होता था सामान, बहुत अभाव में काम चलाया। और कृपा है भगवान की कि कभी दिमाग खराब वैसे नहीं हुआ कि मतलब हमारे पास नहीं है, हमारे पास नहीं है, नहीं, जैसा था भगवान कम है तो ठीक है जैसा। माता पिता से ये ट्रेनिंग मिली थी, उतना पैर फैलाओ जितनी चादर है, उतने में ही काम चलाते थे। पाँच रुपये महीना मेरे को पॉकेट मनी मिलती थी, केवल पाँच रुपये महीना उस समय में, उसको भी मैं बचा लिया करता था, कैसे खर्च कर दे। कभी मन किया तो एक रुपया खर्च कर लिया, नहीं तो बचा के रखते थे। तो आज हमारे पास जो कुछ भी है भगवान ने दिया है, उसका बहुत शुक्राना, बहुत शुक्राना, बहुत शुक्राना। प्रभु आपने दिया है, आपके बहुत शुक्राने। माता पिता के बहुत शुक्राने। देवी देवताओं को जिनको भी हम मानते हैं, उनकी कृपा से हम फल फूल रहे हैं, जैसा भी, जैसा भी मिल रहा है, बहुत शुक्राने, बहुत धन्यवाद है। हमारे भाई बहन बंधु सखा जो भी हैं, उन सभी के शुक्राने, उन सभी का धन्यवाद है। सभी से कुछ ना कुछ मिला, सबसे हमने कुछ ना कुछ सीखा। हमारे मित्रों के शुक्राने, हमारे टीचर्स के शुक्राने, हमारी किताबों के शुक्राने, हमारे हर सामान के शुक्राने, भगवान के शुक्राने। खाने को देते हैं, पानी देते हैं पीने को, पानी पीने को ना मिले तो हम प्यासे मर जाएं। हमको सेवा का मौका मिलता है, हम सेवा कर पाते हैं, भगवान आपके बहुत शुक्राने। हम सेवा कर पाते हैं, आपके बहुत शुक्राने। शुक्राना मानने चलें तो हजार बातें हैं शुक्राना मानने की। सभी के लिए शुद्ध भाव भेजना, भगवान कितने शुक्राने, गुरुजी आपके कितने शुक्राने, आपने हमें शुद्ध भाव रखना सिखाया। हम तो जानते नहीं थे शुद्ध भाव होता क्या है, कैसे शुद्ध भाव रखा जाता है। भगवान सबका भला हो, सबका भला हो, सबका भला हो। हे नाथ, हे प्रभु, सबका भला हो। ये शुद्ध भाव है, सबके लिए भेजना, सबका भला हो, सबका भला हो।
सब में हम भी तो आते हैं ना, जब सबका भला हो तो हमारा भी होगा। हम चिढ़ते कुड़ते से रहेंगे तो क्या होगा, हमारा ही बुरा होगा। सत्संग में जितने लोग आते हैं, मैं तो अब तक जितनों से मिला हूँ, हर एक ने एक ही अनुभव बताया है, अब हमारा बहुत अच्छा हो गया सब कुछ। तो मैंने सोचता रहता हूँ अच्छा कैसे हो गया इनका सब कुछ। इसका जवाब मुझे मिला कि इन्होंने शुद्ध भाव रखना शुरू कर दिया। सत्संग की बातें सुनकर इनके भाव अच्छे हो गए, तो अब इनको अच्छा रिटर्न होके मिल रहा है, वापसी अच्छी मिल रही है। गेहूं का बीज बोओगे तो क्या मिलेगी फसल, और बाजरे का बोओगे तो क्यों गेहूं क्यों नहीं मिलेगा? नियम है प्रकृति का, हम जैसा बोते हैं वैसा लौटकर हमको मिलता है। तो जैसे भाव हमको देते हैं, हम लोगों को देते हैं, बाहर देते हैं भाव, वाइब्रेशन छोड़ते हैं हम, वैसे ही लौटकर हमको मिलते हैं। What you give out you get back, जो दोगे लौटकर वही मिलेगा। तो गुरु के कितने शुक्राने हैं, उन्होंने हमें शुद्ध भाव रखना सिखा दिया। सबका भला हो, सबको शांति मिले, सबको सत्संग मिले, सबको भगवान आपका प्रेम मिले। सत्संग मिलेगा तो क्या होगा, जैसे हम पहले से अच्छे हो गए, ऐसे वो भी पहले से अच्छे हो जाएंगे। अच्छे में सब कुछ आ जाता है, सब कुछ ही बेहतर हो जाता है पहले से। मैं नहीं कह रहा कोई कहाँ से कहाँ ये और वो बड़ी बड़ी बातें नहीं करनी, पर पहले से हम अच्छे हो गए। ऐसी सबका भला हो, सबका भला हो, सबको सत्संग मिले, सबको मिले तेरी बख्शिशें, सबको मिले तेरा प्यार। भगवान आपका प्रेम सबको मिले। सत्संग से हमारे अंदर सेल्फ डिसिप्लिन, आत्म अनुशासन बढ़ता है। जब मर्जी सो गए, जब मर्जी उठ गए, जब मर्जी खा लिया, जब मर्जी जैसे, जब मर्जी नहीं। सत्संग के बाद में हमारा जीवन अनुशासित हो जाता है। समय तो ठीक है, दो चार मिनट इधर उधर हो जाता है, पर जीवन जीने की कला, खान पान, हर चीज़ हमारी पहले से सुधर जाती है। सात्विक की बात नहीं हो रही है, जो आप खाते हैं उसी में थोड़ा सा सिंपल हो जाता है। पहले ज़्यादा मिर्च मसाले भूनना और ज़्यादा तेल घी मक्खन ये सब वो कम हो जाता है थोड़ा सेहत के लिए। एज बढ़ती है तो ये सब तली वाली चीज़ें कम कर देनी चाहिए। मन तो करता ही है समोसा खाने का, किसका नहीं करता, सबका करता है। तो खा लिया करो संडे के संडे, कोई दिक्कत नहीं है। इतवार के इतवार खा लो और दिन मत खाओ, है ना। थोड़ा बहुत तो अनुशासन करना चाहिए। बाकी आप जानते ही हैं सब, आप खुद ही कोशिश करते रहते हैं भाई हल्का खाएं, सिंपल खाएं, कम खाएं। कम मतलब भूख के हिसाब से, वो आप कोशिश करते ही हैं। बहुत धन्यवाद है, बहुत अच्छी बात है। <clears throat> <clears throat> कमिटमेंट आता है। हम जो बात कहते हैं उसको पूरा करने का प्रयास करते हैं, और जो पूरा नहीं कर सकते उसको हम नहीं कहते। अब हमने झूठ बोलना लगभग बंद सा कर दिया है। लगभग, शब्दों पर ध्यान देना, लगभग बंद सा कर दिया है। अब हम झूठ ना के बराबर कभी-कभी मजबूरी में बोल जाते हैं, डर के मारे बोल जाते हैं, बाकी वैसे अब हम झूठ नहीं बोलते, गप्पे नहीं लगाते, बेकार की बड़ी-बड़ी बातें करना अब हमने वो सब समझते हैं। हम बड़ी-बड़ी बातें करने का क्या मतलब है भाई, जैसा भगवान ने रखा है वैसे रहो, जो भगवान ने दिया है वो ठीक है, जैसा भगवान ने रखा है वैसे रहो, वैसी बात करो, उतनी बात करो। अब हम सच्चाई पर आते जा रहे हैं, अब हम सच बोलने लगे हैं। ठीक है ना? सुनने में ठीक लग रहा है ना? शब्दों के हिसाब से ठीक लग रहा है ना? अब जीवन में जितना भी लग रहा है, देखिए हर व्यक्ति प्रयास कर रहा है, हर व्यक्ति प्रयास कर रहा है अपना। हम कोशिश करते हैं, गप्पें कभी-कभी लगा जाते हैं, किसी की बुराई कर जाते हैं, क्या करें, चलो पहले से तो बढ़िया है ना। हाँ, पहले तो बहुत बुराई करते थे, अब तो बहुत कम हो गई है हमारी बुराई। आपकी मुस्कुराहट बता रही है, अब आप बोलो बोलो चाहे ना बोलो, आपकी मुस्कुराहट बता रही है कि बात कुछ ऐसी ही है, है ना? हाँ, पहले बहुत बुराइयां कर जाते थे, क्रिटिसाइज करते थे दूसरों को, अब बहुत कम हो गया है। अब नहीं रहा जाता तो बोल देते हैं। वैसे कोशिश करते हैं दूसरों की बात मत करो, कम करते हैं अब हम, है ना? दूसरों की बातें अब हम कम करने लगे। बहुत बहुत अच्छी बात। कन्विक्शन, दृढ़ विश्वास, स्ट्रांग बिलीफ। अब हम भगवान को हंड्रेड परसेंट मानने लगे हैं और हम जानते हैं कि सर्वशक्तिमान परमात्मा हैं और उनको हम माने, उसमें हमारी भलाई है। हर काम उन्हीं की आज्ञा से होता है। कहते हैं पत्ता भी हिलता है तो भगवान की मर्जी से, तो हर बात के पीछे शक्ति परमात्मा की है, हम उनको मानते हैं। बाकी ठीक है, अपना प्रयास है, अपनी कोशिश हम करते हैं, अपनी मेहनत, अपना प्रयास, अपनी कोशिश, अपनी शक्ति अनुसार हम काम करते हैं। आगे सब भगवान के हाथ है। Do your best and leave the rest to God. हम अपनी पूरी कोशिश करते हैं, आगे सब भगवान के हाथ है, ये हम मानने लगे हैं। पहले हम सोचते थे मैं कर लूँगा, कहाँ है भगवान, क्या करता है भगवान। नहीं, अब सत्संग के द्वारा हम सब बात समझ गए हैं। भगवान हैं और उन्हीं की दुनिया है, वो मालिक हैं। हमको शरीर मिला है सेवा के लिए, हम सेवा करते हैं। हम स्वयं हम भगवान के बच्चे हैं, उनका अंश है। और जिस दिन ये शरीर छूटेगा, एक दिन तो आएगा शरीर छूटेगा, हम भगवान के साथ मिलकर एक हो जाएंगे। भगवान के भगवान हमारे।
कर्टेसी, नम्रता आती है, बोली में हमारी मिठास आने लगी है। दादाजी, दादा भगवान को, हमारे पूज्य दादा भगवान, उनको किसी ने कहा कि सत्संग में आके मेरा तो जीवन बहुत बदल गया, मैं तो पूरा ज्ञानी हो गया हूँ, अब ज्ञान सुनाऊँ आपको दादाजी? दादाजी ने कहा अच्छा ऐसा करते तुम्हारे घर चलते वहाँ सुनेंगे। और वो सक पका गया एकदम और भाग गया वहाँ से और फिर कभी नहीं आया। फिर करे जाता है साहस, नम्रता के साथ साहस, बल भी आता है, क्योंकि अगर सिर्फ नम्रता होगी तो लोग चाट जाएँगे। ऐसे एक कहावत है, गुड़ की भेली बंदरों के आगे डाल दो तो क्या होगा, या मक्खियों के आगे डाल दो तो क्या होगा, मक्खियाँ सब चाट जाएँगी गुड़ को, बंदर सब खा जाएँगे। तो नम्रता कितनी होनी चाहिए जीवन में, ये भी समझने की बात है। ज्ञान हर बात समझाता है। ज्ञान कहता है नम्रता धारण करो, तो साथ में ये भी कहता है कहाँ तक और कितनी। एक सीमा तक नम्रता बहुत अच्छी होती है, लेकिन उस सीमा के बाद में नम्रता जानलेवा बन जाती है, आप ही को खा जाएँगे लोग। एक बार एक सांप की कथा आती है, उसने सत्संग सुन लिया, जाकर पड़ गया एक तरफ बेचारा, सत्संग सुन लिया, नम्रता आ गई। अब लड़कों ने देखा ये तो कल तक फुंकारता था, इधर जाता था तो डर के भाग जाते थे सारे, ये तो चुपचाप पड़ा है। उन्होंने पत्थर मारा, वो बेचारा पड़ा रहा चुपचाप, और पत्थर मारे लड़कों ने, पड़ा रहा चुपचाप। एक संत जी निकल रहे थे, संत जी ने कहा अरे तुम्हारा क्या हाल हो रहा है, खून निकल रहा है सारे में, कौन ने मारा तुमको? बोला मैंने सत्संग सुना था, उसमें कहा था कि किसी का नुकसान नहीं करना चाहिए और शांत भाव से नम्रता भाव धारण करके रहना चाहिए, तो वही मैं रहा, तो लोग तो मुझे पत्थर मार गए। बोला सत्संग में तुमने ये नहीं सुना कि कहाँ तक नम्रता, तुमको फुंकारना आता है, काटना मत किसी को, ये सत्संग है, काटना मत किसी को, लेकिन फुंकारना तो तुमको आता है ना, तुम अगर फुंकार देते सारे लड़के भाग जाते वहाँ से। बोला ये तो मैंने सोचा ही नहीं। बोला पूरा सुनना चाहिए ना, आधा सत्संग सुनोगे तो दुखी हो जाओगे, पूरा सत्संग सुनो, पूरा सतगुर भेटिया पूरी हुई युक्त, है ना, गुरु ग्रंथ साहब में कहा है, पूरा सतगुर भेटिया पूरी हुई जुगत, हसंदियां खिलंदियां खवंदियां विचे हुए मुक्त मुकत। उनकी भाषा थोड़ा गुरुमुखी मेरे को इतनी आती नहीं है। तो उन्होंने कहा कि जब पूरे गुरु मिलते हैं तब हमको पूरी युक्त पूरा जीवन जीना आता है ठीक से, नहीं तो अधूरा ज्ञान सुनकर हम अधूरे ज्ञानी होकर न इधर के रहते न उधर के रहते। पूरा ज्ञान सुनो, अब उतरो संसार में, हंसंदियां खिलंदियां खवंदियां, हंसते खेलते खाते पीते तो मुक्त हो जाओगे। भगवान ने गीता में कहा, निष्काम भाव से कर्म करता हुआ मनुष्य मुझे ही प्राप्त होता है। अर्थात हंसता खेलता खाता पीता सबके लिए जीता हुआ वो भगवान से मिलकर एक हो जाता है। ये बात समझने की है, ठीक है ना? तो दृष्टांत से बात समझ में आती है। नम्रता बहुत अच्छी चीज़ है, प्रेम बहुत अच्छी चीज़ है, लेकिन एक हद के बाहर वो सब बंधन बन जाता है, झंझट बन जाता है, आफत बन जाता है। तो गुरु फिर हमको करेज भी देते हैं, साहस भी देते हैं, सामना करो। अगर कोई तुम पर अत्याचार करे तो फिर उसका सामना करो। गुरु भगवान के प्रेम के अनंत अनंत शुक्राने हैं। हर बात सीखने को, समझने को हमको गुरु से मिलती है। सारे शुक्राने गुरु के हैं। आज हम जो भी हैं, जितने भी हैं, जैसे भी हैं, जो भी सीख गए हैं, जो भी होशियारी मिली है, जो भी समझ मिली है, ज्ञान मिला है, जीवन में उतरा है, सारे शुक्राने गुरु के हैं। गुरु न मिलते कलयुग होता। कलयुग कलह का युग, कलह के युग को कलयुग कहते हैं। कलह जहां होती है वहां कलयुग है, और जहां भगवान का वास है वो अभी भी सतयुग है।